पहला प्रश्न है, लघु ज्वार भाटा पैदा होता है। लघु ज्वार भाटा पैदा होता है। आपके ऑप्शन है ए चंद्र अर्धचंद्र के समय, बी दिन के समय, सी एक महीने में एक बार, एक सप्ताह में दो बार। दोस्तों इन प्रश्नों को अटेम्प्ट करने का जरूर प्रयास करें। इसका आंसर हो जाएगा एक महीने में एक बार, यानी ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिकों द्वारा खोजा गया केपलर एक सौ छियासी एफ इनमें से क्या है? आपके ऑप्शन है ए ग्रह, बी तारा, सी कंप्यूटर वायरस, डी क्षुद्र ग्रह। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर है ग्रह। अगला प्रश्न है, किस फसल के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक अनुकूल है? किस फसल के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक अनुकूल है? आपके ऑप्शन है ए कपास, बी बाजरा, सी चना, डी जौ। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कपास। अगला क्वेश्चन है, समोच्च रेखाएं। समोच्च रेखाएं ऑप्शन है ए समुद्र स्तर से ऊपर समान ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाकर खींची गई रेखाएं, बी अक्षांश रेखाएं, सी देशांतर रेखाएं, डी बंदरगाहों को मिलाने वाली रेखाएं। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से फटाफट से आंसर इसका आंसर दें। तो इसका आंसर हो जाएगा ए समुद्र स्तर के ऊपर समान ऊंचाई वाले स्थान को मिलाकर खींची गई रेखा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। डूरंड रेखा किन दो देशों की सीमा है? दोस्तों ये सीमा वाली क्वेश्चंस को अवश्य करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आते ही आते हैं। इसका ऑप्शंस है ए भारत और पाकिस्तान, बी पाकिस्तान और अफगानिस्तान, सी नेपाल और भारत, डी नेपाल और चीन। क्या हो जाएगा आंसर इसका दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा बी भारत और पाकिस्तान। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, वह स्थान जहां वर्षा दो सौ सेंटीमीटर होता है, तापक्रम पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है और जिसका भूमि ढलवा है, किसकी खेती के लिए उपयुक्त है? ए कॉफ़ी, बी तंबाकू, सी चाय, डी चावल। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर? जल्दी से इसका उत्तर दें। इसका आंसर होगा ऑफ कोर्स चाय, सी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पृथ्वी पर सर्वाधिक गर्म स्थान कहाँ पाया जाता है? पृथ्वी पर सर्वाधिक गर्म स्थान कहाँ पाया जाता है? दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों का श्रृंखला है, इसे जरूर करें। दरोगा के एग्जाम में आपका ये रामबाण सिद्ध होगा। इस तरह के प्रैक्टिस सेट मैं लगातार लेकर आता रहूँगा, आप ये जरूर इस वीडियो को करें। पृथ्वी का पर सर्वाधिक गर्म स्थान कहाँ पाया जाता है? ए विषुवत क्षेत्र में, बी सवाना क्षेत्र में, सी मानसून क्षेत्र में, डी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, मरु क्षेत्र में। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों?
सी का डी, उष्णकटिबंधीय मरु क्षेत्र में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। दादरा और नागर हवेली में कौन सी भाषा बोली जाती है? आपके ऑप्शंस हैं A Gujarati, B Marathi, C Konkani, D अंग्रेजी। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? कोंकणी भाषा बोली जाती है दादरा और नागर हवेली में। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न, कौन नदी अरब सागर में गिरती है? इनमें से बताना है आपको कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है। Kaveri, B Krishna, C Godavari, D Narmada. इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से इसका उत्तर दें। नौ का डी होगा, नर्मदा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत में मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य है। भारत में मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य इनमें से कौन है आपको बताना है। इसका ऑप्शन है A Maharashtra, B Gujarat, C Karnataka, D Andhra Pradesh. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों दस का क्या होगा आंसर? बी गुजरात। देखते हैं अगला प्रश्न, वेदों के काव्यात्मक हिस्से को कहा जाता है? ए ब्राह्मण, बी अरण्यक, सी संहिता, डी उपनिषद। इसका आंसर होगा दोस्तों ए ब्राह्मण। चंद्रगुप्त के दरबार में सेल्यूकस ने एक दूत भेजा था जिसका नाम था, क्या नाम था दोस्तों उस दूत का? ऑप्शन है A Herodotus, B Hiuen Tsang, C Megasthenes, D Heliodorus. तो इसका आंसर हो जाएगा मेगास्थनीज। देखते हैं हमारा अगला। हर्षवर्धन प्रत्येक पांच वर्ष पर एक मेले का आयोजन करता है था। यहाँ कहाँ पे आयोजन करता था? ऑप्शन है A Thaneshwar, B Kannauj, C Prayag, D Banaras. इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से इसका आंसर दें। तेरह का आंसर होगा आपका सी प्रयाग। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने सोलह सौ छह में किसके कहने पर मृत्युदंड दिया था? A Shahzada Khusro, B Chandu Shah, C Man Singh, D Asaf Khan. तो इसका आंसर होगा चंदू शाह, बी। देखते हैं अगला प्रश्न, भारत में दास स्लेव राजवंश की स्थापना किसने की थी?
गुलाम वंश जिसे बोला जाता है। इसका ऑप्शन है A Ghiyasuddin, B Qutubuddin, C Iltutmish, D Muhammad Ghori. तो इसका आंसर ऑफ कोर्स दोस्तों आप जानते होंगे कुतुबुद्दीन ऐबक। अगला प्रश्न है, एक पुर्तगाली नाविक वास्को डी गामा कब कालीकट के बंदरगाह पर पहुंचा और भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी? Very very important. ए बाईस अप्रैल बारह सौ अंठानवे, बी बार बाईस अप्रैल तेरह सौ अंठानवे, सी बाईस अप्रैल चौदह सौ अंठानवे, डी बाईस अप्रैल पंद्रह सौ अंठानवे। क्या होगा इसका उत्तर दोस्तों? इसका आंसर होगा सी बाईस अप्रैल चौदह सौ अंठानवे। अकबरनामा किसकी लिखी किताब है? A Sheikh Faizi, B Abul Fazl, C Badayuni, D Kafi Khan. फटाफट इसका उत्तर है दोस्तों, क्या होगा इसका उत्तर? इसका उत्तर है अकबरनामा की बी अबुल फजल ऑफ कोर्स। अगला प्रश्न है, भारतीय सिविल सेवा का संस्थापक किसे माना जाता है? A Sir John Sir, Lord Minto, C Lord Dalhousie, D Lord Cornwallis. इसका उत्तर जरूर आप लोग जानते होंगे दोस्तों। अठारह का हो जाएगा आपका आंसर डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उस परमिट को क्या कहा गया था जिसके अधीन ईस्ट इंडिया कंपनी को सत्रह सौ सत्तावन से प्रत्येक प्रकार के लेन देन में मुक्त भाव से उपयोग के लिए निरीक्षण और सीमा शुल्क के भुगतान से छूट प्राप्त थी? ऑप्शन है ए दस्तक, बी औरंग, सी जकात, डी गोमत्सा। आपका इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑफ कोर्स दस्तक, राइट आंसर। देखते हैं अगला प्रश्न। साबरमती नदी के बाएं किनारे स्थित अहमद अहमदाबाद शहर किसके द्वारा बनाया गया था? A Muzaffar Shah, B Tatar Khan, C Ahmad Shah, D Nasiruddin Mahmood Mohammad Shah. B इसका आंसर होगा सी अहमद शाह, वेरी इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न देखते हैं। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद किसके नेतृत्व में कांग्रेसियों ने स्वराज दल नामक एक नए पार्टी बनाई थी? Option A Mahatma Gandhi, option B Vallabh Bhai Patel, C Chittaranjan Das, D Motilal Nehru. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा सी, राइट आंसर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। महात्मा गांधी किस वर्ष सक्रिय रूप से राजनीति में आए? महात्मा गांधी किस वर्ष सक्रिय रूप से राजनीति में आए? क्या होगा इसका आंसर दोस्तों? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पाँच में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ उन्नीस में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनतीस में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तीस में। तो इसका आंसर होगा बी उन्नीस सौ उन्नीस में सक्रिय रूप से राजनीति में आए महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने लंदन में आयोजित तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? देखिए दोस्तों, गोलमेज सम्मेलन से एक ना एक प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में देखे जा सकते हैं, इसीलिए गोलमेज सम्मेलन से संबंधित जितने भी प्रश्न हों उसे रट जाएं। इसका ऑप्शन है A M Ali Jinnah, B B R Ambedkar, C M N Joshi, J D J L Nehru. कौन था जो तीनों सम्मेलन में भाग लिया था? बताएं दोस्तों, इसका आंसर क्या होगा? B R Ambedkar, right answer. पूंजीवादी में इसका अभाव होता है, पूंजीवादी में इसका अभाव होता है, किसका अभाव होता है? ऑप्शन है ए सरकारी नियंत्रण, बी गैर सरकारी स्वामित्व, सी उत्तराधिकारी का अधिकार, उपयुक्त सभी। क्या होगा इसका आंसर? सरकारी नियंत्रण। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किस किसे अर्थव्यवस्था में धन माना जाता है? ऑप्शन है ए सूर्य की किरणें, बी माँ का मातृत्व, सी एक पेड़ की छाया, डी आभूषण। अजीब क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन इस तरह के भी क्वेश्चन आपको देखने को एग्जाम में मिल सकते हैं। इसका आंसर हो जाएगा आभूषण। ऑफ कोर्स अर्थव्यवस्था में आभूषण की आवश्यकता होगी, धन संपत्ति की जरूरत जरूरत होती है, न कि माँ का मातृत्व, सूर्य की किरणें, एक पेड़ की छाया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत में कौन क्षेत्र सकल घरेलू उत्पाद जी डी पी का सबसे बड़ा संगठक है? ए प्राथमिक क्षेत्र, बी सार्वजनिक क्षेत्र, सी सेवा क्षेत्र, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों सेवा क्षेत्र। अगला प्रश्न देखते हैं। सरकार द्वारा आर्थिक सहायता दी जाती है ए मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि करने के लिए, बी मूल्य कम करने के लिए, सी प्रतियोगिता से कुछ उद्योगों को बचाने के लिए, डी आवश्यक उत्पाद को निर्धन लोगों को उपलब्ध करवाने के लिए। अन्यथा यदि उनके मूल्य बाजार द्वारा निर्धारित किए जाते तो वे लोग उनका मूल्य नहीं चुका पाते। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? फटाफट इसका आंसर दें। इसका आंसर हो जाएगा बी मूल्य कम करने के लिए। देखते हैं अगला प्रश्न। एक देश में प्रति व्यक्ति आय की गणना की जाती है। एक देश में प्रति व्यक्ति आय की गणना की जाती है, कैसे की जाती है आय की गणना? इस तरह के इकोनॉमिक्स के भी प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे।
इसका ऑप्शन है ए निवल राष्ट्रीय उत्पाद को कुल जनसंख्या से भाग दे देकर, बी सकल राष्ट्रीय उत्पाद को कार्यशील जनसंख्या से भाग देकर, सी राष्ट्रीय घरेलू आय को परिवारों की संख्या से भाग देकर, डी राष्ट्रीय आय को कार्यशील जनसंख्या से भाग देकर। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? ए निवल राष्ट्रीय उत्पाद को कुल जनसंख्या से भाग देकर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। एक विषय को समवर्ती सूची में शामिल कहा जाता है जब इस पर एक कानून पास किया जा सकता है इसके द्वारा। आपके ऑप्शन है ए राज्य सरकार, बी केंद्रीय सरकार, सी केंद्रीय और राज्य सरकार, डी राष्ट्रपति और राज्यपाल। इसका आंसर होगा सी केंद्र और राज्य सरकार। समवर्ती सूची केंद्र और राज्य सरकार से संबंधित होता है। देखते हैं अगला प्रश्न। भारतीय संविधान के राज्य नीति के निर्देशक के सिद्धांतों को बनाने में किस देश की सर्वाधिक प्रभाव पड़ा है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में पूछा जा रहा है। ऑप्शन है A Japan, B Ireland, C France, D रूस। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी राइट आंसर आयरलैंड। देखते हैं अगला प्रश्न। संघ लोक सेवा आयोग का प्रधान कौन होता है? संघ लोक सेवा आयोग का प्रधान कौन होता है? ए राष्ट्रपति, बी एक अध्यक्ष, सी सर्वोच्च न्यायालय का एक न्यायाधीश, डी मंत्रिमंडल का एक मंत्री। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों एक अध्यक्ष। देखते हैं अगला प्रश्न। सर्वोच्च न्यायालय की सीट नई दिल्ली में है। सर्वोच्च न्यायालय की सीट नई दिल्ली में है, पर यह कहीं भी अपनी सीट रख सकता है। सीट कहाँ होगी इसका निर्णय कौन करता है? ए प्रधानमंत्री, बी कानून मंत्री, सी मुख्य न्यायाधीश, डी मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से। फटाफट इसका आंसर दें। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की स्वीकृति से। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के पुनः जुटने के बाद कितने दिन तक प्रभावी रहता है? राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के पुनः जुटने के बाद कितने दिन तक प्रभावी रहता है? आपके ऑप्शंस हैं एक पखवाड़ा, बी एक महीना, सी छः सप्ताह, डी आठ सप्ताह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? छः सप्ताह। अगला प्रश्न है, केंद्र में राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात लगाता है। ए लोकसभा चुनाव के दौरान, बी आपातकाल बाहरी या अंदरूनी के दौरान, सी यदि प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाती है, डी कभी नहीं, संविधान में इसका प्रावधान नहीं है। क्या होगा इसका आंसर?
इसका आंसर हो जाएगा बी, आपातकाल के दौरान, चाहे वो बाहरी हो या अंदरूनी। देखते हैं हमारा संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है।
अगला प्रश्न।
आपके ऑप्शन है ए संसद सार्वभौम संस्था है, बी वास्तविक कार्यपालिका उत्तरदायी होती है विधायिका के प्रति, सी राज्य का प्रधान लोगों द्वारा चुना जाता है, डी विधायिका में दो सदन होते हैं। तो इसका आंसर होगा क्या दोस्तों? पैंतीस का आंसर हो जाएगा बी, वास्तविक कार्यपालिका उत्तरदायी होता है विधायिका के प्रति। अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? देखिए दोस्तों, संगठन से संबंधित प्रश्न भी एग्जाम में आते हैं, इसलिए जहाँ जो जो संगठन जहाँ जहाँ हैं, जैसे W T O, W H O, विश्व बैंक, बहुत सारे I am F, सबके संगठन के कहाँ कहाँ इसके मुख्यालय हैं, जरूर याद कर लें। तो इसका ऑप्शन है ए वियना में, स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? ए ऑप्शन वियना में, बी रोम में, सी न्यूयॉर्क में, डी जिनेवा में। इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में न्यायपालिका है? ए स्वतंत्र, बी संसद के अधीन, सी राष्ट्रपति के अधीन, डी प्रधानमंत्री के अधीन। तो भारत की न्यायपालिका कैसी है बताइए दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा स्वतंत्र है। उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश की को उसके कार्य से सिद्ध दुराचार या अयोग्यता के आधार पर हटाया जा सकता है किसके द्वारा? ए राज्यपाल के राज्य का राज्यपाल द्वारा, बी राज्य का मुख्यमंत्री द्वारा, सी भारत का मुख्य न्यायाधीश द्वारा, डी संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। तो इसका उत्तर होगा डी, संसद की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। देखते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है? कौन एक लोकतंत्र का आवश्यक अभिलक्षण नहीं है, इनमें से बताना है दोस्तों। ऑप्शन है ए न्यायपालिका जवाबदेही होती है विधायिका के प्रति, बी न्यायपालिका स्वतंत्र होती है, सी प्रेस स्वतंत्रता होती है, डी संवैधानिक राय प्रकट करने का स्वतंत्रता होती है। इसमें बताना है नहीं वाले को, उन इसका हो जाएगा आंसर आपका दोस्तों ए, न्यायपालिका जवाबदेह होती है विधायिका के प्रति। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की बैठकें होती है? ए एक वर्ष में एक बार, बी एक वर्ष में दो बार, सी दो वर्ष में एक बार, डी तीन वर्ष में एक बार।
इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों एक वर्ष में एक बार। देखते हैं अगला प्रश्न। बिहार के किस स्थल में ताम्रपाषाण युगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं? दोस्तों बिहार के एग्जाम में बिहार से संबंधित क्वेश्चन भी अवश्य रहेंगे, इसलिए बिहार से संबंधित प्रश्नों को भी अवश्य करें। मैंने इस सेट में बिहार से संबंधित प्रश्न का श्रृंखला भी डाला हुआ है, तो इस टेस्ट सीरीज को अवश्य करें। बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज है ये। बिहार के किस स्थल में ताम्रपाषाण युगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं दोस्तों? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन है A Chirand, B Vaishali, C Rajgir, D Pataliputra. जल्दी से इसका आंसर दें। इसका आंसर हो जाएगा चिरांद। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्राचीन बिहार का गौरव वज्जी संघ, जिसकी राजधानी वैशाली थी, कितने गणराज्यों का संघ था? Very very important. A चार, बी पाँच, सी सात, डी आठ। इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों आठ। देखते हैं अगला प्रश्न। सत्रह सौ सत्तर से इकहत्तर के बीच बिहार का कौन क्षेत्र सन्यासी विद्रोह का केंद्र रहा था? A Purnia, B Gaya, C Muzaffarpur, D Darbhanga. इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पूर्णिया। देखते हैं अगला प्रश्न। मध्यकाल में बिहार में आने वाले यात्रियों में सबसे प्रथम था अब्दुल लतीफ। इसने कब संपूर्ण बिहार की यात्रा की थी? आंसर हो जाएगा बी सोलह सौ आठ। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। बिहार में नवीनतम विभाजन कब किया गया? बिहार में नवीनतम विभाजन हुआ है जो कब किया गया है, जिससे झारखंड को अलग करके बनाया गया है दोस्तों। ए पंद्रह अगस्त दो हज़ार को, पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार को, पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, डी पंद्रह दिसंबर दो हज़ार को। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यस सी पंद्रह नवंबर दो हज़ार को। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर।
हाल ही में
भारत ने चांदीपुर स्थित एकीकृत परिरक्षण परीक्षण रेंज I T R से निम्न में से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? यस आकाश। अगला प्रश्न है, वर्ष दो हज़ार एक से ग्यारह के दौरान सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर एवं सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर रही क्रमशः ए मेघालय और केरल में, बी नागालैंड और मिजोरम में, सी उत्तर प्रदेश और केरल में, डी बिहार और केरल में। इसका क्या होगा आंसर? मेघालय और केरल में।
बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। शुद्ध विदेशी मुद्रा उपार्जन में सर्वाधिक योगदान किसका रहा? ए कपड़ा उद्योग, बी हस्तशिल्प उद्योग, सी आभूषण उद्योग, डी विनिर्माण उद्योग। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ए कपड़ा उद्योग। वर्ष दो हज़ार तेरह में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसने प्रदान किया क्या किसे प्रदान किया गया? तेरह का सवाल है दोस्तों। बैकडेट से सवाल पूछे जा सकते हैं तो याद रखना जरूरी है। तो इस तरह के प्रश्नों को टेस्ट सीरीज में ही कर लेने में बेहतर है, न कि अलग से सभी ईयर का याद करें। उनचास का आंसर हो जाएगा दोस्तों ए एलिस मुनरो को। अगले प्रश्न को देखते हैं। वर्ष दो हज़ार तेरह के अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार विजेता में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? दो हज़ार तेरह में इनमें से किनको नहीं दिया गया अर्थशास्त्र के क्षेत्र में? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों मार्टिन कार्वल्स को, बाकी इन, इन तीनों को मिला था। देखते हैं अगला प्रश्न, हाइड्रोमीटर नापने का यंत्र है। देखिए दोस्तों साइंस के प्रश्न भी आ गए। ए ध्वनि की तीव्रता, बी वायु की आर्द्रता, सी जल का घनत्व, डी विद्युत धारा। हाइड्रोमीटर नापने का यंत्र, इसका आंसर हो जाएगा जल का घनत्व। देखते हैं अगला प्रश्न, मलेरिया प्रभावित करता है। मलेरिया प्रभावित करता है, ऑप्शन है ए हृदय को, बी स्प्लीन को, सी फेफड़ों को, डी वृक्क को। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों स्प्लीन को। अगला प्रश्न है, हरी पत्तियों पत्तियां पौधों में क्या कार्य करती है? हरी पत्तियां जो है पौधों में क्या कार्य करती है? ए शोषण का, बी प्रजनन का, सी प्रकाश संश्लेषण का, डी वृद्धि का। क्या होगा इसका आंसर दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण का। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इंद्रधनुष में लाल रंग किस क्रम में होता है? इसका ट्रिक है वाइब्योर या बेनी आह पिनाला। दोस्तों ये ट्रिक याद कर लेने से आप बता सकते हैं कौन क्रम क्या है होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अंतिम में। पचपनवा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कोलेरा बेसिलस की खोज किसने की थी? कोलेरा बेसिलस की खोज किसने की थी? ए लुई पाश्चर ने, बी रोनाल्ड रॉस ने, सी रॉबर्ट कोच ने, डी जोसेफ लिस्टर ने। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रॉबर्ट कोच ने। देखते हैं अगला प्रश्न, कठोर जल के धात्विक घटक हैं। कठोर जल के धात्विक घटक हैं ए मैग्नीशियम और कैल्शियम, बी आयरन, टीन और कैल्शियम, सी कैल्शियम मैग्नीशियम और आयरन, डी मैग्नीशियम टीन और आयरन। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? छप्पन का ए मैग्नीशियम और कैल्शियम। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा प्राणी सबसे बड़ा बच्चा पैदा करता है? ए ऊंट, बी सिंह, सी हाथी, डी नील व्हेल। इसका आंसर ऑफ कोर्स हाथी होगा। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। दिल के दौरे का कारण है? ए हृदय पर जीवाणु का आक्रमण, बी हृदय के स्पंदन का रुक जाना, सी स्वयं हृदय को रक्त की आपूर्ति का अभाव, डी अज्ञात कारणों से हृदय के काम में बाधा। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सी स्वयं हृदय को रक्त की आपूर्ति का अभाव। देखते हैं अगला प्रश्न, मानव रक्त का पी एच मान है? ए सिक्स पॉइंट फाइव से सात के बीच, बी सेवन पॉइंट वन से आठ के बीच, D C eight point eight से नाइन के बीच, डी फोर पॉइंट फाइव से फाइव के बीच। क्या होगा इसका आंसर? बी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस ग्रह की कक्षा सूर्य से के निकटतम है? निम्नलिखित में से किस ग्रह की कक्षा सूर्य के निकट है? ए शुक्र की, बी मंगल की, सी बृहस्पति की, डी यूरेनस की। इनमें से बताना है दोस्तों कौन सूर्य की कक्षा के निकटतम है। इसका आंसर हो जाएगा साठ का ए शुक्र। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अंग में वर्णक विषय के आधार पर किसी व्यक्ति की आंखें भूरी, नीली या काली है? आपका ऑप्शन है ए पुतली, बी स्वच्छ मंडल कॉर्निया, सी परितारिका आइरिस, डी रक्त तक पटल। इसका आंसर होगा दोस्तों आइरिस परितारिका। अगला प्रश्न देखते हैं, सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का विमीय सूत्र कौन सा है? ऑप्शन है A M minus one L three T minus two, B M minus one L three T two, C M L three T minus two, D M two. क्या होगा इसका उत्तर दोस्तों? इसका उत्तर हो जाएगा A M minus one L three T minus two, गुरुत्वीय स्थिरांक का विमीय सूत्र। अगला प्रश्न देखते हैं, समुद्र के ज्वार भाटा में कौन सा ऊर्जा भंडारित होता है? ए द्रवीय ऊर्जा, बी गतिज ऊर्जा, सी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा, डी उपर्युक्त तीनों प्रकार की ऊर्जाओं का मिश्रण।
इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी गतिज ऊर्जा। अगला प्रश्न देखते हैं, कांच को गहरा नीला रंग किससे मिलता है? ए कोबाल्ट ऑक्साइड से, बी क्यूप्रिक ऑक्साइड से, सी फेरस ऑक्साइड से, डी निकल ऑक्साइड से। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए कोबाल्ट ऑक्साइड से। निम्नलिखित में से कौन सा तंतु सबसे कम आग पकड़ता है? ए नाइलॉन, बी सूत कॉटन, C rayon, D terrycot. इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग रबर के टायरों में पूरक के रूप में किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन है ए कार्बन ब्लैक, बी कोयला, सी कॉक, डी ग्रेफाइट। इसका आंसर होगा कार्बन ब्लैक। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चुंबक बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है? Very very important. A duralumin, B stainless steel, C alnico, D magnesium. इसका आंसर होगा दोस्तों सी एल्निको। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समुद्री शैवाल से प्राप्त किया जाता है? A argon, B sulphur, C vanadium, D iodine. इसका आंसर होगा दोस्तों डी आयोडीन। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मेसॉन कहाँ पाए जाते हैं? मेसॉन कहाँ पाए जाते हैं? ए अंतरिक्ष किरणों में, बी एक्स किरणों में, सी गामा किरणों में, डी लेजर बीम में। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ए अंतरिक्ष किरणों में। बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न।
दूध को
कुछ देर खुले में रखे जाने पर उसका स्वाद खट्टा हो जाता है, यह किसके बनने के कारण होता है? ए लैक्टिक अम्ल, बी नींबू का अम्ल, सी एसिटिक अम्ल, डी कार्बनिक अम्ल। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यस राइट आंसर लैक्टिक अम्ल। वायुमंडल में ओजोन परत के ह्रास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक द्रव्य उत्तरदायित्व है? आपके ऑप्शंस हैं A nitrous oxide, B carbon dioxide, C chlorofluorocarbon, D sulphur dioxide. दोस्तों इसका आंसर आप जरूर जानते होंगे।
इसका आंसर हो जाएगा सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसी तरह के क्वेश्चन आपको बिहार दारोगा में देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, शीतकाल में पौधे पाले फ्रॉस्ट से मर जाते हैं क्यों की? ऑप्शन है ए वाष्पोत्सर्जन नहीं होता, बी इतने कम तापमान पर प्रकाश संश्लेषण नहीं हो पाता, सी इतने कम तापमान पर श्वसन रुक जाता है, डी ऊतकों की यांत्रिक क्षति और शुष्कन हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ऊतकों का यांत्रिक क्षति और शुष्कन हो जाता है। डेंगू ज्वर का कारण है, डेंगू ज्वर का क्या कारण है? ए कवक, B bacteria, C protozoa, D virus. इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी वायरस। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको उत्तम कोलेस्ट्रॉल माना जाता है? A V L D L, B L D L, C H D L, D triglyceride. इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी ट्राइग्लिसराइड। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक बीमारी है, यह किसको प्रभावित करती है? ए रुधिर, बी कवक, वृक्क, किडनी, सी फुफ्फुस, डी हृदय हार्ट। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रुधिर, ब्लड। दोस्तों ये हमारा बिहार दारोगा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्नों का टेस्ट सीरीज था, जो कि आगे भी इस तरह के पचहत्तर प्रश्नों का सेट टेस्ट सीरीज मैं लेकर आता रहूँगा। दोस्तों अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह के वीडियो देखते रहने के लिए हम इसी तरह के टेस्ट सीरीज को लेकर आते रहेंगे टिल एग्जाम तक, जो कि आपके बिहार दारोगा से संबंधित है।